Hello, welcome back to my channel Nausin here. So आज मैं आपके साथ एक होम रेमेडी शेयर करूंगी जो है राइस वाटर। राइस वाटर का टोनर आज मैं आपको बताऊंगी कैसे बनाना है और इसके क्या बेनिफिट्स है, इसको कैसे यूज़ करना है और ये कैसे आ, हम हमारे लाइफ में ये कैसे यूज़फुल रहेगा एज अ टोनर। तो बिना कुछ देरी के चलो let's get started.
चावल जिसे आमतौर पर खाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसके त्वचा से जुड़े भी कई फ़ायदे होते हैं। जी हाँ, चावल आपकी खूबसूरती बढ़ाने को बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसके लिए आपको बस चावल का पानी तैयार करने की ज़रूरत है। चावल के पानी में मौजूद प्रोटीन, विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट की पर्याप्त मात्रा के कारण यह त्वचा में नमी बनाकर रखता है। इसके इस्तेमाल से त्वचा की रंगत निखरती है, चेहरे के दाग धब्बे और झुर्रियाँ दूर होती है। इसके अलावा चेहरे की त्वचा में कसावट आती है और ओपन पोर्स टाइट होते हैं। चावल के पानी को स्किन के लिए as a face mask, skin toner, scrubber आदि की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। चावल के पानी का इस्तेमाल करने से चेहरे पर नेचुरल ग्लो आता है, साथ ही साथ स्किन हेल्दी बनी रहती है। आइए जानते हैं कि चावल का पानी कैसे बनाया जाता है। चावल का पानी बनाने के लिए हमें सिर्फ चावल लगेंगे और थोड़ा सा पानी लगेगा। चावल आप किसी भी तरह का ले सकते हो जो भी आपके घर में है, उसके लिए कुछ स्पेसिफिक चावल की ज़रूरत नहीं है। आप जो खाते हो वही चावल आप यूज़ कर सकते हो। तो उसके लिए आपको दो से तीन स्पून राइस लेना है और थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में पानी लगेगा। या आप ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से बीस मिनट या फिर फोर आवर्स के लिए आप ये भिगो के रख सकते हो। जैसे उसका पानी सफ़ेद हो जाए उसके बाद ये पानी यूज़ करने के लिए रेडी हो जाएगा। चावल के पानी के फ़ायदे। चावल के पानी से फेस धोने से फेस की डलनेस दूर होती है, साथ ही साथ प्राकृतिक निखार आता है, स्किन स्मूथ और ग्लोइंग होती है। यह एक अच्छा स्किन टोनर की तरह काम करता है। ओपन पोर टाइट होते हैं, कील मुहासे दूर होते हैं, साथ ही साथ गर्मी में सनबर्न होना कॉमन है। चावल के पानी के इस्तेमाल से सनबर्न की जलन को कम किया जा सकता है।
ये राइस वाटर को आप एज अ स्प्रे बॉटल में डाल के भी अपने फेस पे, और जैसे आप फेस क्लीन करते हो उसके बाद एज अ स्प्रे करके भी आप यूज़ कर सकते हो इसको, या फिर ऐसे कंटेनर में डाल के आप एज अ कॉटन पैड के हेल्प से भी आप ये यूज़ कर सकते हो। मैं आपको अभी कॉटन पैड के हेल्प से ही मैं यूज़ करके दिखाऊंगी। अभी फ़िलहाल तो मैंने मेरा फेस वॉश कर लिया है, तो इसको मैं अभी कॉटन पैड पे लूँगी, जस्ट लाइक this. ठीक है, ऑलरेडी मैंने कुछ लगाया नहीं मेरे फेस पे।
अब ऐसे ही इसको रख सकते हो, आप ऐसे इसको रख सकते हो, या फिर फाइव टेन मिनट्स के बाद नॉर्मल वाटर से आप वॉश भी कर सकते हो, या फिर इस पे ही आप अपना जो भी सनस्क्रीन या फिर मॉइस्चराइज़र जो भी आप लगाते हो वो लगा सकते हो डे टाइम पे। और नाइट में भी आप इसके बाद डायरेक्टली मॉइस्चराइज़र लगा के सो सकते हो। ये आपके फेस के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आ, साथ ही साथ ये आपके फेस को क्लीन करेगा, फेयर होने के लिए हेल्प करेगा। वापस से आपके जो भी ओपन पोर्स रहते हैं फेस वॉश करने के बाद वो टाइट हो जाते हैं। तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जैसे कि मैंने ऑलरेडी वीडियो में बताया है। तो आप डेफिनेटली इसको ट्राई करें। अगर आपको इसका कुछ रिजल्ट मिलता है तो मुझे डेफिनेटली कमेंट करके बताएं। और ये वीडियो मेरा आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। और मैं मिलती हूँ आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।